ओके चले तो आज का जो हमारा सेशन है वो रहेगा law of conservation of momentum है अब यह जो law of conservation of momentum है यह आपके ideally third law और यू कन से स्पेशल वर्जन है या मैथमाटिकल वर्जन है वहां पर अपने वह तो एफ रेक्शन है वो चीज़ को हम यहां पर प्राक्टिकल अस्पेक्ट में देखें और जबी भी आप law of conservation of momentum के examples देखेंगे तो आपको ऐसा जरूर लगेगा कि यह कहीं न कहीं third law के examples देखेंगे हैं Okay, anyways, let's come to this law of conservation of momentum. So, वो law क्या बुलता है? वो law यह बुलता है, इस वो अलग-अलग तरीके से आप रेप्रेसेंट कर सकते हूँ Method 1 is the law, sorry, the total momentum before collision is equal to the total momentum after collision. यह एक तरीका हुआ इसको रेप्रेसेंट करने का. Condition is, if no external force is acting on the system of bodies. अब इसको आप दूसरे तरीके से कैसे बुल सकते हूँ, if no external force is acting on a system of bodies, the total momentum remains conserved. So, ideally, यहाँ पर अपने को प्रूव करना है की momentum remains conserved. So, now, what are the steps? इसको आप कैसे प्रूव करेंगे? Let's see. So, step one is, you will have to draw a diagram. So, let us say, दो bodies है हमारे पास, A and B, A का मास, M A, B का मास, M B. So, A का मास, M A, B का मास, M B. So, we can take one and two also. One and two will go more conveniently. So, फिर आपको A, B या कुछ भी टीक्यू नाम रखोगे, तो उसके सब सबी चाल जाएगा. Speeds are U1 and U2. So, they are moving with speeds U1 and U2. अब इसमें condition क्या है, देखिए? Condition यह है कि U1 must be greater than U2. क्योंकि अगर U1 greater than U2 नहीं हुआ, तो कोलिजन नहीं हुआ, तो कोलिजन ही नहीं होगा, तो फिर मोमेंटम बिफोर और आफ्टर का चक्कर ही नहीं आएगा. अब देखिए, this is the situation before collision, so what is the total momentum before collision, अगर हमको total momentum before collision चाहिए, बता सकते हैं, तोटल मोमेंटम बिफोर कोलिजन कितना होगा, इस सिस्टम का total momentum बिफोर कोलिजन, वेरी गुड बात ती. संस्कुरूती, ट्राय करो बिटा, याश, what is the total momentum of this system before collision, चले, total momentum before collision होजाएगा, M1 U1 plus M2 U2. चाहब बाश, संस्कुरूती बहुत बढ़िया, अब क्योंकि U1 is greater than U2, तो कुछ देर बाद, जोर्लों के बीच में टतर होगा, तो एक्टोरियली आप इसको लिखना चाहो, तो आप लिख सकते हो, F A bar is equal to minus F B bar, आप उल्टा भी लिख सकते हो, minus F A bar is equal to F A bar, आइधर केस, बीख सकते होगा, यही अपना थर्ड लॉबी है, जैसे ही टकर हुआ, टकर होने के बाद क्या होगा, टकर होने के बाद, दोनो बॉड़ीज विल कंटिनू तो मूव, विद नूव वेलोसिटीज, मासे में तो कुछ भी चेंज नहीं होगा, बत लेट उससे, बत लेट उससे, बत लेट अब वेलोसिटीज विल और विदू, रुदे गुट अब्टनून, काईय को सुटलो मुमेंतम आफ्ट विजिज विडूरी, अंधूरीज सब्लों क्राइगीजिए मियां होगा, वेरे गुटत विजिए वेरे कीजिए वेरे वेरे वेलीफटलों आफ्ट अफ्र विजिए वेरे गुटती विट विटूरी, पुनित केपी यश्यूश एपूब तलि उन्हें, पुरिदे अई मैं कि रूफिए, वुटा कि टाए्पिट अधूब पूम डागा विए इस्टमक्राइम पूमेंटंटंट्ट विए्ट अटॉट बागा जो यवे हैं? पारंगम गुड अफ्नून अधश्री बिटा आप करोगे इस सिस्टम का आपका आईगा M1V1 सब्सक्राइब करना है यह तो अब हमको यह प्रूव करना है यह तो चलो आपने बता दिया अटोटिल मुमिट्टाइब कोलिशन इतना है आफ्टर कोलेशन इतना है ग्रेक बट नाव वी अग्तू प्रूव कि यह दोनों एकोल है ठीक है चले तो इसको हम लोगे सीपोइंस भी दे देगे तो पॉंट नंबर वान और जाएगा आपका डाइग्राम तो तो इस डाइग्राम यह पूरा डाइग्राम प्रूपन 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 यहां से इस दूरिंग कोलिशन क्या होने वाला है यह टेकिन माइनस एफ इस एकल तो एक लिए कि आप आगे शुरू कर सकते हो एनी वालों इस और यू प्रोसीड फॉर्दर तो यह आपका F A है इस बोडी का मांस है N1 एक्सेलरेशन ले लिया A1 इस तरफ रही है बाकि आपके आंसर में कोई भी फरक पढ़ने वादा नहीं है झांसर में वालों पर एक्सेलरेशन लेजा tends is change in velocity upon time, so acceleration is the rate of change of velocity, so change in velocity upon time is acceleration, the time of collision is the same in both the cases, this time of collision is the same, time of collision is the same, we are cancelling out each other on both sides, because both are the same, brackets open, m1 v1 plus m1 u1 is equal to m2 v2 minus m2 u2, so now next what we are going to do is we are going to transpose these terms, these u-wallet terms 1-sat, v-wallet terms 1-sat, so m1 u1 plus m2 u2, this is equal to m1 v1 plus m2 v2, और इसका नाम क्या है, यह मेरा total momentum before collision है, यह मेरा total momentum after collision है, तो इससे मुझे पता चलता है कि is conserved, तो देखके लास्ट के लाइस के लाइंस लिखे हैं, इससे क्या पता चला, इससे पता चला, इससे पता चला, that momentum तो यह हमने यहां पर प्रूफ कर दिया। So, what exactly do you remember about the frame of reference? क्या यादर है क्या लगता है आपको frame of reference क्या चीज़ होती है कमान बर्ती ओक वेरी गुड बर्ती तो जिस पॉसिशन से हम लोग देखेंगे पॉसिशन से हम देख रहे हैं उसके हिसाब से जो कोर्डिनेट से विल की पॉन चेंज़िंग आपके मैक्स में चीज़ होती है लोकस तो लोकस में हम लोग बहुत है सबस्क्राइए के विद्रिस्पेक्ट्ट टो इस अब आपमें उस ओरीजिन को शिफ्ट कर दिया एक उसमें एक्सरसाइज है बाकाइदा, शिफ्ट ऑफ औरीजिन बेलेटे तो आप नया कोडिनेट्स ले लेते हो एज को आपके शिफ्ट कर दिया ओरिजिन तो आपके सारे पॉइंट्स जो है वो अपने आप बदल जाते हैं तो आप क्यों बदल गए क्योंकि मैंने रेफरेंस पॉइंट चेंज कर दिया है तो बेसिकली कैसा है है अपन अर्थ से मांट एवरेस्ट को देख रहे हैं अपने आपके मांट एवरेस्ट को देख रहे हैं अगर एक Observer है, जो Space में पहुँच चुका है, अब वो क्या देख रहे है? वो तो देख रहे है, अर्थ मूव हो रहे है, तो उसको पहले Mount Everest यहां दिख रहा था, अब उसको Mount Everest इधर दिख रहे है, अब उसको Mount Everest इधर दिख रहे है, तो इसको माउंट एवरेस्ट मूविंग दिखाई देगा आ रहे हैं बात समझ में आ रहे हैं ट्रेन में जब हम बैठते हैं तो हमारे सामने वाले सीट पे जो बैठा है हम को व हमारे तरफ नहीं चला रहे हैं एक पर्टिक्यूलर डिस्टंस में टेंड रहता है तर इस हो इस के ऊपर हम लोग थोड़ा सा इसलिए हमको मालूम नहीं पड़ता है कि ऐसा कुछ हो रहा है तो वो सारा चीज जो है वो आता है इनर्शियल फ्रेम ओफ रेफरेंस तो अभी यह जो आपका इनर्शियल फ्रेम ओफ रेफरेंस है तो इसमें कौन-कौन क्वालिफाय होता है तो जो आपका इनर्शियल फ्रेम ओफ रेफरेंस है उसका क्वालिफिकेशन के लिए कौन आता है रेखिया वेन दो एक्सेलेरेशन इस जीरो तो जो भी मोशन हो रहा है और उसका नेट एक्सेलेरेशन आपको मिल रहा है जीरो यानी नौन एक्सेलेरेटेड इनर्शियल फ्रेम ओफ रेफरेंस तो अभी जैसे हमने बुला अर्थ गूम रही है हम भी अर्थ के साथ गूम रहा है जो बेसिकली बोच दो बोडिस आर मुविग अग्सेलेरेशन भी जीरो यहां पर नौन अक्सेलेरेटेड मोशन होना चाहिए जब्कि आपका नोन इनर्शियल फ्रेम ओफ रेफरेंस जो है यहां फिर अनौन इनर्शियल फ्रेम ओफ रेफरेंस आपना बोटी या तो रेस्ट पे है या फिर उनिफॉर्म मोशन होगे और यही अपना नुटन्स का फिर्स्ट लो है और अपना नुटन्स का है गज Durante kommt लोटेरीड आसनके कर है कि का बन्न चार्फ लोटन्स का sisर लोटन्स का श्याव है तो यह के दो दिस्टिंग्विशिंग पॉइंस दिया मैंने एक तीसरा पॉइंट लेजिए इनरिशिल फ्रेम्स में जभी विया कामतर होगे तो इनरिशिल फ्रेम्स में रियल फोर्सेज अम लोग दोनो शिस्टम्स को या दोनो फ्रेम्स अफ रेफरेंस को एक ही बॉड़ी के या एक ही सिस्टम के अंदर पढ़ लेता है एक कार चल रही है हम लोग कार में बैठे हैं कार इस रानिग अट पोटेवर स्पीड लेज़ से 100 किलोमेटर्स पर आर पे आपका गाड़ी हाइवे में दौर रा एक्दम आप आराम से पीछे बैठे हो जैसे 100 किलोमेटर्स पर आप वेहिकल इस मोविग अगर कॉंस्टेंट स्पीड वाट इस एक्सेलरेशन इसका एक्सेलरेशन हो गया जीरो और देर्फोर इसका फ्रेम आफ रेफरेंस क्या हो गया इनर्शियल फ्रेम आफ रेफरेंस अब ध्यान से सुनना तो अपनी गाड़ी चल रही है 100 km per hour पे फिलाल हम inertial frame of reference में हैं अच्छानक गाड़ी ने ब्रेक मारा वहाँ से कुछ तो गाए बेंस गुजर में लगे ड्राइवर ने ब्रेक मारा आपका गाड़ी स्लोडाउन हो गया 100 से एक जटके में आप 40 पे पहुँच गए या 30 पे पहुँच गए तो क्या होगा आपको तुरंट एक forward jerk मिलेगा बाद समझ में आ रहे हैं सबने ये चीज लाइफ में experience किया होगा या अच्छानक ब्रेक मारने पे या अच्छानक slowdown होने पे there is this forward jerk that we experience तो यहां पर क्या हो गया यहां पर मेरा system same है बट मैं कहां पॉच गया मैं पॉच गया non inertial frame of reference में क्योंकि अच्छानक से मुझे क्या मिला accelerated motion मिल गया है slowdown था अब वो 30-40 पे चल रहा था फिर से सब clear हुआ वो 40 से अच्छानक accelerator माना 40 से 70 मैं फिर से पीछे की तरफ जटका खांगा मैं फिर से कहां पॉच गया non inertial में क्यों non inertial क्योंकि मैं 40 से 70 या 30 से 70 पॉच गया I get a jerk in the backward direction this time अब गाड़ी फिर से स्मूद चल रहा है मैंना गाड़ी फिर से स्मूद चल रहा है constant speed let's say 100 सो अब मैं इनर्शियल में पॉच गया हूँ फिर से टर्न लेना पड़ा तो 100 पे अपने 70-80 के आई टर्न ले लिया जैसे टर्न लिया you will experience an outward force हम कहां पॉच गए इनर्शियल से तुरंथ हम कहां पॉच गए नौन इनर्शियल फ्रेम आफ रेफिरेंस में पॉच गया तो ऐसा नहीं कि position change करना पड़ेगा अर्थ पे से बाहर जाना पड़ेगा तभी हमको इनर्शियल और नौन इनर्शियल मिलेगा हमको उस गाड़ी के अंदर बैटे बैटे भी इनर्शियल और नौन इनर्शियल एक्सपीरियेंस करने को मिल रहा है तो मार्ट समर्ज में आईगे आप लोग